दूर पहाड़ों में बसा हुआ एक बहुत ही प्राचीन और पुराना गाँव होता है। aik rat ki bat hai. चाँद को काले बादलों ने ढक दिया था, जिस कारण हर तरफ़ रात से भी भयंकर अंधेरा छा गया था। जंगल की झाड़ियों में से चार घोड़ों की चौकड़ी की सवारी जा रही थी, जिसमें तीन दोस्त अमित, गिरीश और नीरज होते हैं।
यार अमित, गिरीश, ये जंगल कितना डरावना है ना। सुना है इस जंगल में भूत पिशाच जैसी काली शक्तियों का वास है। अबे चुप कर ओए, तू और तेरी घटिया बातें तू अपने पास ही रख। और नहीं तो क्या? भूत पिशाच को साधारण मत समझो, वो सच में होते हैं। इस गाँव में कई सारे भूत पिशाच रहते हैं। अरे काका, ये गाँव है इसीलिए ऐसा है। अब एक वीरान गाँव भूतिया ही लगेगा ना। थोड़ी यहाँ पर शहर जैसी जगमगाहट होगी। हाँ गिरीश सही कह रहा है काका। नहीं, मैंने कहा ना कि काली शक्तियाँ सच में होती हैं। तुम लोग ये मानते क्यों नहीं? काका अब आप बोर मत करो यार, और चौकड़ी चलाने पर ध्यान दो। हम इस गाँव में यहाँ के ऐतिहासिक पर्यटक स्थल देखने आए हैं। तुम लोग ऐसे नहीं मानोगे।
वो आदमी चौकड़ी को गाँव में ले जाने की जगह एक कब्रिस्तान में ले जाता है और तीनों दोस्त डर जाते हैं।
ओ तेरी, ये तो कब्रिस्तान है। काका, ये ये काका कहाँ चले गए? यार अभी तो यहीं पर थे काका, अभी के अभी कहाँ गायब हो गए? ये सब क्या चल रहा है अमित? मैंने कहा था ना कि इस गाँव में भूतों का वास है। लगता है काका एक भूत थे। क्या? अगर ऐसी बात है तो भागो यहाँ से, ये कब्रिस्तान है। हाँ, यहाँ कब्रिस्तान में रहना खतरे से खाली नहीं।
तीनों दोस्त अपनी जान बचाते हुए उस खौफनाक कब्रिस्तान से भाग रहे होते हैं। तभी अचानक से चौकड़ी उनके सामने आती हैं और अपने आप उनका रास्ता रोकती हैं। चारों घोड़े उनकी तरफ़ गुस्से से देखते हैं और उन चारों की आँखें अचानक से लाल हो जाती हैं।
हे भगवान, इन चारों की आँखें अचानक से लाल कैसे हो गई? कहीं ये भूतिया घोड़े तो नहीं?
तभी अचानक से चारों घोड़ों में से चार आदमियों की आत्माएँ निकलती हैं और उन चारों डरावनी आत्माओं को देखकर तीनों दोस्तों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
<laughs> तुम तीनों को मरना होगा। तुम तीनों को शायद ये पता नहीं था कि गाँव की पहाड़ी पर जो चौकड़ी आती है उस पर कभी सवारी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उस चौकड़ी के चार घोड़े भूतिया हैं और उनमें हम चारों भूतिया भाइयों की आत्मा कैद है। <laughs> ये कोई मामूली चौकड़ी नहीं है, एक चंडाल चौकड़ी है। <laughs>
चारों भाइयों के भूत उन तीनों पर वार करने जाते हैं, तभी अमित अपनी जान बचाते हुए वहाँ से भाग जाता है और झाड़ियों में छुप जाता है। वहीं वो चारों गिरीश और नीरज को मार देते हैं।
नहीं, उन चारों भूतों ने मेरे दोस्त नीरज और गिरीश को मार दिया होगा। ये सब क्या हो गया? अब मैं क्या करूँगा?
तभी अमित को उसकी तरफ़ चंडाल चौकड़ी के आने की आवाज़ सुनाई देती है। घोड़ों के पैरों की दौड़ सुनकर अमित की साँसें तेज हो जाती हैं और वो बहुत घबराने लगता है।
ये क्या? लगता है वो चंडाल चौकड़ी मेरी तरफ़ ही आ रही है। कहीं उन भूतिया भाइयों ने मुझे सूंघ लिया तो? नहीं नहीं, मुझे यहाँ से दूर जाना होगा।
अमित फ़ौरन हल्के हल्के कदमों से पीठ झुकाकर उन झाड़ियों से कोसों दूर चला जाता है। तभी उसे एक सांप नज़र आता है। तभी अमित फ़ौरन पास के पेड़ पर चढ़ता है और वो उसकी डाली पर बैठकर ही रात गुजारता है।
सुबह होने पर वो गाँव में जाता है, जहाँ सरपंच पंचायत में बैठे होते हैं। वो उन्हें और गाँव वालों को जाकर सब कुछ बताता है।
क्या? ये तुम क्या कह रहे हो? तुम्हें पता नहीं था क्या कि उस पहाड़ी पर वो चंडाल चौकड़ी हर रात मंडराती है और नए लोगों को फंसाकर वो चारों भाई लोगों को मारकर अपना शिकार बना देते हैं? नहीं सरपंच जी, मुझे और मेरे दोस्तों को यह सब नहीं पता था, लेकिन अब मैंने अपने दोस्तों को खो दिया। बहुत दुख हो रहा है मुझे। न जाने इस गाँव में उस चंडाल चौकड़ी की दहशत कब मिटेगी। जीना दुश्वार कर रखा है उसने। हाँ भाई, सही कह रहे हो तुम। न जाने कब हम चैन की सांस लेकर जिएँगे इस गाँव में। जो भी नया व्यक्ति आता है इस गाँव में या जो भी उस पहाड़ी पर जाने की भूल करता है, वो चंडाल चौकड़ी उस व्यक्ति को ज़िंदा नहीं छोड़ती। लेकिन भाई साहब, क्या है इस चंडाल चौकड़ी का रहस्य? कौन है वो चार भूतिया भाई? बहुत समय पहले की बात है, इस गाँव में चार भाई रहते थे। उनके पास चार घोड़े थे। वो अपने घोड़ों पर गाँव के लोगों को सवारी दिया करते थे और इस कारण गाँव के बाकी सवारी वाले जैसे बैलगाड़ी, हाथगाड़ी और अन्य सवारी वाले परेशान होने लगे, क्योंकि जिसे देखो वो बस उन चार भाइयों के घोड़ों पर ही सवारी किया करते। जिसके बाद एक दिन जब चारों भाई अपने घोड़ों के अस्तबल में सोए होते हैं, तभी कुछ आदमियों ने जलन और गुस्से के कारण उस अस्तबल को जला दिया और उन चारों भाइयों को मौत के मुँह में भेज दिया और तब से उन चारों भाइयों की आत्मा उनके चार घोड़ों में कैद हो गई और गाँव में उनकी चंडाल चौकड़ी घूमने लगी और एक के बाद एक लोगों को खून के मौत देने लगी और ये सिलसिला आप लोगों ने कभी कुछ किया नहीं उस चंडाल चौकड़ी को खत्म करने के लिए? वो चंडाल चौकड़ी चार भूतों की ताकत है, उसे जो भी खत्म करेगा वो अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठेगा। क्या? हाँ यही सत्य है, उस चंडाल चौकड़ी का।
अमित को बहुत डर लगता है, इसलिए वो दिन में ही शहर की तरफ़ प्रस्थान कर लेता है, लेकिन शहर पहुंचकर उसे याद आता है।
अरे नहीं, मैंने अपना दूसरा बैग तो गाँव में ही छोड़ दिया। उसमें मेरे सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे। अब मैं क्या करूँ? उन डॉक्यूमेंट्स के बिना तो मैं कुछ भी नहीं कर पाऊँगा। चंडाल चौकड़ी के डर के चक्कर में तो मुझे कुछ याद ही नहीं रहा। अब मैं क्या करूँ?
तभी अमित की बीवी नंदिनी कहती है, अमित जी, अब आपको वापस उस चंडाल चौकड़ी के गाँव में जाना पड़ेगा क्या? नहीं नहीं, आप वहाँ मत जाइए। डॉक्यूमेंट से ज़्यादा मेरे लिए आपकी जान कीमती है और आपको कैसे पता कि वो डॉक्यूमेंट्स अब वहाँ हैं भी या नहीं?
मुझे पता है कि वो डॉक्यूमेंट्स कहाँ हैं। जिस घर में मैं रह रहा था, उस घर की अलमारी में ही रखे हैं वो। उस घर के मालिक और मालकिन बड़े ईमानदार लोग हैं। उन्होंने ज़रूर मेरे डॉक्यूमेंट संभाल कर रखे होंगे।
लेकिन अमित जी, ठीक है, मैं भी आपके साथ चलूँगी फिर, वरना यहाँ पर आपकी चिंता करते ही मेरी जान निकल जाएगी।
नंदिनी, पिछली बार जब हम उस गाँव में गए थे, तभी हमें चंडाल चौकड़ी के बारे में कुछ भी पता नहीं था, लेकिन इस बार मुझे सब कुछ पता है, इसलिए मैं उस पहाड़ी के रास्ते से जाऊँगा ही नहीं।
फिर दूसरा रास्ता?
हाँ नंदिनी, गाँव में जाने के लिए दो रास्ते हैं, एक पहाड़ी से होकर जाने वाला रास्ता और एक वो दूसरा रास्ता जो पूरी तरह सुरक्षित है। तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं दिन में जाऊँगा और दिन में ही लौट आऊँगा, ठीक है?
ठीक है अमित, अपना ध्यान रखना। एक मिनट, ये लो, ये सुरक्षा कवच है। हमारे पड़ोसी उज्जैन गए थे, वहीं से लाए हैं, इसे बाँध लो अपनी कलाई पर। नंदिनी अमित की कलाई पर वो सुरक्षा कवच धागा बाँध देती है और अमित अपने डॉक्यूमेंट्स गाँव से लाने के लिए वापस गाँव की तरफ़ चल पड़ता है।
वो सुबह के समय गाँव में जाता है और अपने डॉक्यूमेंट्स लेता है।
हमने तुम्हारे डॉक्यूमेंट संभाल कर रखे थे बेटा, ये लो। Thank you so much uncle, आप सच में बहुत अच्छे हैं। अरे बेटा, तुम मेरे ही बेटे जैसे हो। जी काका, धन्यवाद, आता हूँ। हाँ बेटा, संभल कर जाना।
अमित वहाँ से निकल जाता है। अब दोपहर के दो बज चुके थे।
चलो अच्छा है, अब मैं उस पहाड़ी वाले रास्ते से नहीं, सुरक्षित रास्ते से ही जाऊँगा। फिर तीन बजे की बस पकड़कर मैं शहर की तरफ़ निकल पड़ूँगा। धन्यवाद भगवान जी, अब बस सही सलामत शहर पहुँचा दीजिए मुझे।
अमित उस दूसरे सुरक्षित रास्ते से जाने लगता है, लेकिन तभी उसका पैर एक भूसे पर जाता है और वो फिसल कर एक गड्ढे में जा गिरता है। अमित एक घंटे से भी ज़्यादा समय तक मदद की गुहार लगाता है, लेकिन उसकी मदद के लिए वहाँ पर कोई भी नहीं आता और वो बेचारा अब तीन बजे की बस मिस कर देता है। शाम में सूरज ढल जाता है और रात का घना अंधेरा हो जाता है। तभी अचानक से अमित को गड्ढे के पास से दो आदमियों के गुजरने की आवाज़ सुनाई देती है और वो आदमी उसे रस्सी की मदद से ऊपर की तरफ़ खींचते हैं। तभी वो दोनों आदमी अचानक से गायब हो जाते हैं और वहाँ पर सामने वो चंडाल चौकड़ी आ जाती है।
नहीं, ये क्या? चंडाल चौकड़ी मुझे मत मारो, मुझे जाने दो। मैंने तुम चारों भाइयों का क्या बिगाड़ा है? <laughs> उस रात तेरे दोनों दोस्त तो मर गए, लेकिन तू भागकर बच निकला। लेकिन आज तू भाग नहीं पाएगा। आज तो तुझे हमारे हाथों मरना ही होगा। जिसने चंडाल चौकड़ी देख ली, उसे तो मरना ही पड़ता है। <laughs>
लेकिन जैसे ही वो चारों भूतिया भाई अमित पर हमला करने जा रहे होते हैं, तभी उन्हें कोई दिव्य शक्ति अपनी तरफ़ खींचने लगती है। वो मायावी चंडाल चौकड़ी अपने आप पीछे की तरफ़ जाने लगती है और कब्रिस्तान पहुँचती है। अमित भी वहाँ जाता है और वो देखता है कि नंदिनी ने तांत्रिक से करवाया है। चंडाल चौकड़ी तांत्रिक के बिछाए जाल में फंस जाती है।
क्या? नंदिनी? नंदिनी तुम?
हाँ अमित, मैं जानती थी, तीन बजे की बस मिस करने पर तुम ज़रूर किसी मुसीबत में फंसे हो। इसलिए मैंने फौरन शहर से यहाँ के पास के एयरपोर्ट तक आने वाली फ़्लाइट पकड़ी और तांत्रिक जी के साथ यहाँ आ गई।
जिस तंत्र से लोग बुरे काम करते हैं, आज उसी तंत्र से बुराई पर अच्छाई की जीत होगी।
ये बाबा बहुत महान और सिद्ध बाबा हैं। तभी अचानक से चारों भाइयों की आत्मा नष्ट हो जाती है और साथ ही वो चारों भूतिया घोड़े भी जलकर राख हो जाते हैं। नंदिनी के इस साहस के कारण उस गाँव से चंडाल चौकड़ी का कहर खत्म हो जाता है और सभी चैन से।